आज का वान रज़र टॉपिक है वोफे पैटर्न्स की नहोल नॉमर्स होल नॉमर्स के पैटर्न्स देखें कि हम पैटर्न्स की जो शेप होंगी वो होंगी लाइन, रेक्टेंगल, स्क्वायर और ट्राइगल नॉमर्स जैसे 2, 3, 4, 6, 8, 10, हम यह सक्वाइब देखेंगे उनका रेप्रसेंटेशन क्यासे करेंगे जैसे लाइन है तो नॉमर्स जैसे जरें कर लिए लाइन स्ट्रेट होगी है तो मैं दो पॉइंट उटा गी 3 दे, 3.4 दे, 4 पॉइंट रेक्टेंगल के लिए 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 जैसे में 6 लिया तो हमने इदर की साइड तुकिया और इदर की साइड 3 किया तो देखिया यह रेक्टेंगल की शेट है इसी तरी के से यह मैं देखें 10 and carry on square के लिए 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 हमने square की शेट में 4 थे तो 4 dot square की शेट में 9 थे, 9 dot square की शेट में देखिये लिए, 1,2,3,4,5,6,7,8,9 लिए लिए से 16 देखिये 1,2,3,4,5,6,7,8 9,2,3,4,5,6,7,8,9 2,3,4,5,6,7,8,9 3,4,5,6,7,8,9, 6 यह भी square की शेट नेखिये next देखिए triangle 3 तो देखिए ये 3 dot है ये triangle रोगे है 6 3, 4, 5, 6 ये देखिए triangle है 10 देखिए 4, 3, 2 and 1 ये 10 होगा ही तरफ परमेजा ये भी triangle है अब बात आती है कि हम किस number का shape में line बनाएंगे किस number का rectangle बनाएंगे किसका square triangle बनाएंगे यह बाती हम आपको बताएंगे, उससे पहले बहुत कुछ बातें हैं, जो आपको ध्यान में रखनी, शेफ प्रेट करने से करें पहली बात है, इच नमबर थे अरेंज्ट इन लाइन, यानि हर नमबर को हम लाइन के फॉर्म में शो कर सकते हैं अगर आपसे कुछिन गे रहा है कि नमबर 9 को एक लाइन की शेफ में दिखाएं तो आप दिखा सकें 9 को ना दिखा, और हो गया दो, नेक्स दिखे, नमबर थे अरेंज्ट इन सेव प्रेजेंटेट इन स्कॉायर, जिन नमबर के फेक्टर सेव होंगे वही नमबर स्कॉायर की शेफ लेगे, दूसरे नमबर नहीं रेगे जैसे बिखे 4, इस जो फेक्टर आएंगे हो अगर 4 x 2 यह रोला सेम है, तो किसे 4 इसको, उसकी फोर में रिखा सकते है, स्कॉयर की 16, 4 x 4, हम उसको भी रिखा सकते है, स्कॉयर की फोर में अब जैसे मां पिशुने हैं सिंसे हो, इसके बेकर आपने को हो और 3, तो देगे यह अलाग है, यह स्वाइक की शेप में नहीं चाहिएगा Next step, numbers that have different factors may be represented as rectangle जिन numbers a, factors different आएंगे, जिसे अभी मारे 2 x 2, अगर हो अलाग आएंगे, तो उन्हें rectangle की shape जैसे 6 कादा, 4 x 3, दोनु factors different है, तो अगर factor different है, rectangle factor same है, square line के लिए कोई factor जा सेकता है अब बात करें, triangle 3, triangle 3 यह थी थोड़ा सा लग है, prime numbers पहरें एक और बात कर लिए थे, prime numbers can only be shown as a line with exception 3 जो हमारा prime number होगा, कि उसको हम सिर्फ line में दिखाएंगे, line की form में दिखा सकते हैं, उसको rectangle square triangle की form में नहीं दिखा सकते हैं सिर्फ 3 को शोड़ें, तो कि हम 3 को एक प्रेंडल की फॉर्म में दिखा सकते हैं, अब जैसे 7 है, हम 7 को इन में से किसी भी फॉर्म में दिखा सकते हैं, एकसर लाइन, सिर्फ हम 7 को लाइन की फॉर्म में शोड़ेंगे, आपकी next exercise इसी के उपर बेस्ट है, जैसे आप देखें की question 2.3 2.3 वो कह रहा है कि number 16, question number 1, which of the following numbers can be represented as a line, कि इनने से किसको हम as a line की तरह दिखा सकते हैं, लोगी इनने आपको बताया था कि सारी line की तरह दिखा सकते हैं, देख रहेते हैं, आपको आसर जा कहता है, 2.3 2.3 2.3 2.3 2.3 3.3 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